चमशेदपूर से श्रद्धा हमारे साथ जुड़ी है सफागत है आपका अलो जी नमस्कार मुझे जानना दो है मुझे पुरी स्पाइन में प्राब्लम होती है बस डले के चारो तरभी दूश्वेलिंग आगई है दोनों तरह गले की बाएं और दानी दानी तरभी स्वेलिंग है तो हमें क्या दवाई लेनी चाहिए बेटा कैसी कितनी उमर है आपकी मेरी अभी चालिस है और यह मुझे जो सास्तर पहले सी हुआवा है ठीक है अच्छो देखिए आपके गले के लिए एक इलाज है कि आपको पांच बार दिन में गरम पानी पीना है और उसमें गरम पानी करेंगे न तो उसमें आदा चमच सौट और आदा चमच धनिया और एक चुटकी इसमें मिलाना है खाने वाला नमक दो गिलास पानी में उबा लिए इतना उबा लिए कि एक गिलास रह जाए जलते जलते और पर गरम गरम पीज़े जो चुस्कियां लेके तो गले का इलाज हो जागा स्पाइन की प्राबलम की दुनिया की एक अच्छी रो मैटेरियल मैं बताता हूं मिले की मुश्किल से नकली मत लेना असली लेना गौन सिया यानि काला गौन काला गौन आप सो ग्राम भी खरीद लेंगे तो उसके खतम होते होते आपका ठीक होना मुमकिन है लेकिन इसकी बहुत जरासी है और दस बारा रुपे की एक दिन की इसकी दवा है अगर असली मिल जाए तो दस बारा रुपे एक दिन में खर्च कर सकता है शायद हर आदमी आप भी उसे हासिल करने कोश कीजिए आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम इसको खाईए और आप देखेंगे यह 100-200 ग्राम खतम होते होते आप पहले जैसी हो गई तो मुझे आपको फाइदा मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है दिली से मनी राम हमारे साथ स्फागत है आपका अधिया अधिया हालो हालो हान जी सवाल कीजिए हाली मैडम मैंने कल भी फॉन करा था मैंताया था जी मैंने खताया था आपको उन्होंने बोला था अधिरक नस्तन और गयतों करते हैं ये मेरी निस्य ब्लॉक हो रही है। उसके लिए बताए था, ummm ने. तो वह पर पताकर की आया, जहां पर मिलता है. हमआर यह अखो वैद, वैद है, वैद. उनके वहां जा के पताए काया या, मैं वह कह रहे हैं कि श्रका तो नहीं आता जायत उनका. अच्छा ठीक है, जो दिए गौर से सुनिये मेरी बात, हर वैद, हर हकीम आपको कुछ ना कुछ बोलेगा, फिर आप परिशान होंगे, जैते उनका सिर्का आता है, और ये आपको हासिल करना है, कहीं नहीं मिले तो हमारे पास भी मिल सकता है, थोड़ा वेट करना पड़ेगा हफता दो हफता लगेंगे आप तक पहुचने में, और किसी से बनी बनाई दवाई में लेना, आपको खुद बनानी है, ये शर्त है, और बाकी चीज़ें तो आपको मिलेंगी, नीबू, लेसन, अद्रक, ये तो सब कोई मिलती है, इसका जूस निकाल लीजे, या इसकी बन हार्ट के लिए या दिमाग के मर्स के लिए ब्लॉकिज हो जाते हैं, या हार्ट ब्लॉकिज हो जाते हैं, या कॉलिस्टॉल हो जाता है, उसके लिए होती है, तो ये आप खुद भी बना सकते हैं, ये भी ले सकते हैं, आपको फाइदा मुमकिन है, मेरी बात गोर से सुना क आपका वग्जाय होता है बार बार फोन करने में, आप खुँद बना सकते में जैतुन का सिर्का में जमे धारिज से बता रहूं मिलता है, कहीं ने विले तो हमारे पास तो मिलता है, क्भी ये जैतुन यहां पैदा नहीं होता, तो कुछ ही लोग इसको बनाते हैं, साओधी मुलकों से ये जैतून आता है, उसका फिर सिर्का बना जाता है, एक बहुत बड़ा प्रोसीजर है, तो हर कोई रखता नहीं है, महेंगा भी आता है, इस वज़े से भी नहीं रखते हैं चलिए, नेक्स्ट कॉलर है, गोपाल, मुंबई से हमारे साथ, स्वागत है गोपाल, आपका हाँ जी, सवाल कीजिए असलाम अलेकम जी, जी, आदाब मेरी लड़की है, मेरी लड़की है, रेखा गुपता करके, तालीच साल उमर है जी हालो जी, हम सुन रहा है, आप बताएं हाँ, जालीच साल उमर है, उसका पेड खूल जाता है, तो देखो गिन में, साम होते होते पेड खूल जाता है और सास नेदे में तक्रीव हो जाती है अच्छा कोई सॉनोग्राफी वगएरा करा लिया आपने? सॉनोग्राफी में तो कुछ नहीं आ रहा है ठीक है, फिर बहुत अच्छा है मैं एक लुसका बताता हूँ और बच्ची के अगर पत्थरी नहीं है तो बहुत अच्छा है सॉनोग्राफी में पता चलता है, पत्थरी तो नहीं है तो बहुत अच्छा है कि पत्री नहीं है अनिमल फैट बंद कर दे और देखिए सौफ धनिया सौट सौट यह नहीं अद्रक का जो पॉर्डर होता है सौट कहते हैं और अलसी सौफ धनिया सौट अलसी और कलॉंजी का नमक एक वह आता है एस्टेक कलॉंजी का उसको हम आसान जबान में कलॉंजी का नमक कहते हैं इन सब को सो सो गिराम लेकर पॉर्डर बनाएं और तीन तीन गिराम दिन में खाने से पहले पानी के साथ इनको दीजे और एक दिन में पांच बार इने गरम पानी पीना है यह अगर करते हैं तो बहु बहुत अच्छी हो जाएगे लेकिन जो अभी आपे नुस्के हकीम साहब ने आपको बताए है ये नूट डाउन जरूर कर लिजेगा उमीद करेंगे कि अब आप ये नुस्के अपनाना शुरू कर देंगे क्योंकि आप भी चाहते होंगे हम भी चाहते हैं कि आपकी बच्ची जल से जल स्वस्थ हो जाए तो आपने विश्वास के साथ इस कारक्रम में कॉल किया है तो उसी विश्वास के साथ आपको ये नुस्के भी अपनाने होंगे तब ही देखिएगा आपको लाभी लाभ जरूर मिलेगा दर्श को यवा फिर से बताना चाहूंगी जुतनी भी रौ माटीरियल आप सभी को हकीम सहाब बताते हैं आप मार्किट में जाके भी उन्हें प्राप्त कर सकते हैं अगर असली नकली में पहचान नहीं कर पा रही है या कोई रौ माटीरियल आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप हमारी कमपनी यानि कि हकीम सहाब की कमपनी से आप उने मंगवा सकते हैं लेकिन जल्द बाजी में कोई भी चीज आप तक नहीं आ पाएगी क्योंकि हम असली ही रौ माटीरियल आप तक पहुंचाते हैं जो आपको घर में ही पीसके बनानी होगी और जो दबाई भी आपको हकीम सहब यहां पर बताते हैं वो युनानी पर्दु नाम क्या है आपका मैं टावा से बात कर रही हूं नाम लाली है चलिए ठीक है लाली असली पेशेंट तो आप ही है सीधा बीमारी के बारे में बात कर रहे हैं ऐसी पेशेंट होते हैं जो सही ज़रुवतमन्द होते हैं लाली देखो आप अगर ठीक होना चाहते हो तो आपक और एक गौन आता है गौन सिया हम कहते हैं और इसे काला गौन भी कहा जाता है यह असली हासिल करिए असली ही मिलना चाहिए और आदा ग्राम सुबा आदा ग्राम शाम पानी से या बगए चर्बी के दूस से और आप अगर रई से तो जूस से या कभी दूद कभी पानी कभी जूस इस्तमाल करें आपको बहुत जल्द फायदा होना मुम्किन है बिल्कुल हकीम साब जैसे कि आप बात करते हैं गौन सिया की गौन मौरिंगा की तो इनके पहचान आपसे जरूर में यहाँ पर जाना चाहूंगी क्योंकि यही है जो व्यक्ति को इतना जादा फायदा दे रहा है और कुछ लोगों को तो मिल पाना ही मुश्किल हो रहा है अगर आप मुझसे कहें कि असली दूद की पहचान करो तो भी नहीं होती जिए शेहद में भी लोग जो नकल बनाने वाले हैं बहुत बिलकुल मतलब असल जय भी अच्छा बना देते हैं दूद भी बना देते हैं गी भी बना देते हैं सबसे पहले तो पहचान जो दवाई है गम है यह तो फिर दीरे मों कड़वा होना शुरू हो जाता है इतना कड़वा हो जाता है दीरे-दीरे के आदबी को ठूकना पड़ता है फिर भी ठीक नहीं होता पानी पीता है उससे भी ठीक नहीं होता कड़वाट मत जाती नहीं तो फिर कुछ मीठा या नमकीन खाना कि फिर मुझे अगर में जल्दी से कुछ से कुछ नहीं करो तो मुझे परिशाणी हो जाती तो हो है कि रहता है मैं ब्लण होता है उसे कու स्या अच्वा करना यह काला न्हां में ब्रां उता है और भरोच से की जगा से लेंगे तो फाइदा मुम्किन है। आपको एक नस्खा बताया था पिरसे बता देता हूँ देखिए धनिया साउफ धनिया साउफ सौट और गौन मौरिंगा ये सब चीजें सो सो ग्राम लें और वैसे आदा आदा चमच सुबा शाम पानी के साथ लें तो आपको फाइदा होना मुम्किन है। तो चलिए हम उमीद करेंगे कि अब आपने सारी बातें यहाँ पर जान ली होंगी अगर कोई भी बात सुनने से आप चूग जाते हैं तो हेल्प लाइन नमबर लगता चल रही हैं आप इन पर कॉन्टेक कर सकते हैं। दर्श को आप लोग भी इस कारक्रम में जुड सकते हैं क्योंकि जब आप लोग अपने आपको समझेंगे, अपने शरीर को समझेंगे, अपने जीवन को समझेंगे तो एक बहतर उपचार आप सभी कर सकते हैं। और ऐसे घरेलू नुसके आप लोगों को बताये जा रही है, जो बहुत सरल हैं, बहुत आसान हैं, आप लोगों को घर में बैठे बैठे ही तो बनाने हैं, लेकिन अगर आप लोगों का कारक्रम में कॉल नहीं लग पाता है, तो help line नबर पे आप contact कर सकते हैं। दो इप बड़े हैं, एक तो यह के हमारा पेट में कोई रोग नही होना चाहिए, गैस, खटी डगार, कौबस वगेरा वगेरा, हमें जो हें पेट saaf रहना चाहिए, और एक हमें नजला जूकाम नहीं होना चाहिए, छींके नहीं आनी चाहिए, अब क्विए यह पता चला है लोगों को, हाला कि मैं तो शुरू से कहता हूँ कि देखिए, हमारे अंदर जो एक शक्ती है, परवाले ने दिये सब को, तो वो शक्ती ऐसी है जो बीमारियों से लड़ती है, हमें पता भी नहीं चलता, वो हमारे खून में है, अब गाओंवाले कहते हैं कि खून में सर्दी ह तो ये जो खून की सर्दी है, जो लोग जरा सी हवा चलने से, जरा सा छोंका लगने सीकने लगते हैं, ये बड़े कमजोर लोग कहलाते हैं, और इनमें इम्यूनिटी की कमी होती है, इम्यूनिटी हर शख्स में जरुरत के मताबिक होनी ही चाहिए, और मौजूदा वक्त मे तो पूरी दुनिया को इसकी जरुरत पड़ गई, जबकि युनानी हमेशा से इस शक्ति के बारे में, जो हम कुवत मुदाफियत कहते हैं, यानि रोग पिर्ती रोदक शक्ति जो होती है, इसके बारे में युनानी हमेशा से बात करती है, तो हमें चाहिए कि कुछ ऐसी जिसको जो चाहिए वो इस वक्त बहुत जरूरी है कि हम अपनी रोब पित्ती रोदक शम्ता को बढ़ा लें कॉलर है सना हुसेन हमारे साथ स्वागत है सना आपका जी असलाव लेपो जी वालेश्लाम जी जी सना जी मैं आपका टी के खा रही हूं अच्छा अच्छा अच्छ आपको तो अभी तक मुकमल फाइदा हो जाना चाहिए इसलिए मैं सबसे कहता हूं कि चाहे दवा नखाए वो बगए दवा के भी ठीक हो सकते है लेकिन घर में वेस्टन ट्वालेश्ट जरूर होना चाहिए जिनके कमर से टांगों में दर्द आता है और हर घर में तकरीबन कोई बुज़र्ग होता है जो इसकी उम्र जादा होती है आप और मेरी उम्र तकरीबन यकसा है बरावर है तो आपको ये काम जरूर करना है अगर आपको ठीक होना नहीं तो बार बार दवाएं आपके उस जगा को जोड़ती हैं और आप जब ट्वालेट नहीं हो तो एक शीटी तो लगवानी है जो आपके बातरूम है उसी पर एक शीट लगवानी है बात खतम कितना पैसा लगए हजार दोजार रुपे लगए इतना पैसा तो आप दवाओं पर खर्च कर देते हैं तो आप ये ज़रूर करें जब यह आप पुरी क्या साथ है एक्चली में दौक्ता मेरी जॉटर है 16 साल की है और वो पहले चंडी कर रहती थी अब यहां नर्डा शेट होगी है तो दौक्ता उसके बाल अचानक ना काफी जड़ने लगदे हैं बहुत गुच्छे गुच्छे आप में आ जाती हैं चीक है और बच्ची का ह रहा हूं एक नार्यल पानी रोज पिलाएं और बच्ची काफी होना चाहिए उस बच्ची के लिए नाइडा में मिलता है और उसके बावजद भी आप उसको ऐसा लगए कि कम पाइदा है तो आदा ग्राम इस नार्यल पानी के साथ गौन मॉरिंगा इस्तेमाल करें यह काफ हफते लेंगी तो उनको फायदा होना मुमकिन है